नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? कोशिश करूंगा कि इस पर्टिकुलर वीडियो में मैं ये पहला चैप्टर खत्म कर दूं। थोड़ा ज़्यादा एग्जॉस्टिव हो रहा है, कई सारे पार्ट्स बन रहे हैं वीडियो के। यहाँ पे बात करेंगे किसके बारे में, Giuseppe Garibaldi के बारे में। 1807 से लेके 1882 के टाइम पीरियड में एक्टिव थे। One of the most celebrated Italian freedom fighters की कैटेगरी में इनका नाम लिया जाता है। किसका? गैरीबाल्डी साहब का। गैरीबाल्डी साहब एक ऐसी फैमिली से आते हैं जो कहीं ना कहीं कोस्टल ट्रेड में इन्वॉल्व थी। ये खुद एक सेलर थे मर्चेंट नेवी में। 1833 में मजीनी के साथ मिले और चूंकि जैसा कि आपको मैंने पहले बताया है कि मजीनी ने यंग इटली मूवमेंट की शुरुआत की थी और यंग इटली मूवमेंट के साथ आपके Giuseppe Garibaldi भी जुड़ गए। 1834 में पीडमोंट में जो रिपब्लिकन अपराइजिंग हुई थी वहां पे भी गैरीबाल्डी ने पार्टिसिपेट किया। ऑब्वियस सी बात है, इन सारे इवेंट्स को एज एन इंडियन हम लोग नहीं जानते होंगे। अभी बहुत बेसिक प्रकार से हम लोग इन चीज़ों को पढ़ रहे हैं। वैसे तो देखिए, जैसे हमारा इंडियन फ्रीडम स्ट्रगल है, वैसे हर कंट्री की अपनी एक हिस्ट्री है। उस हिस्ट्री को उतनी डिटेल में हमें नहीं खंगालना है, हमें थोड़ी थोड़ी बातें देखनी है, बट फिर भी NCERT में इनफ डिटेल्स नहीं है। इनफ डिटेल्स मैं अपनी अलग वर्ल्ड हिस्ट्री की सीरीज में आपके साथ डिस्कस करूंगा। ओके, तो ये जो 1834 की रिपब्लिकन अपराइजिंग थी, यंग इटली मूवमेंट की, जहां पे Giuseppe Garibaldi ने भी पार्टिसिपेट किया था, इस अपराइजिंग को सप्रेस कर दिया गया और गैरीबाल्डी को भाग के साउथ अमेरिका जाना पड़ा। 1848 तक, 1848 तक गैरीबाल्डी वहां पे एग्जाइल में लगे। 1854 में इन्होंने विक्टर इमैनुअल टू की मदद की इटालियन स्टेट्स को यूनिफाई करने में। आपको पता है इटालियन स्टेट्स की यूनिफिकेशन की बात कर रहे हैं हम लोग, जर्मनी का यूनिफिकेशन हम लोग पिछली वीडियो में देख चुके हैं। फिर अगर आप बात करो, ये जो हुआ था expedition of the thousand to South Italy 1860 में, इसको लीड किसने किया था? गैरीबाल्डी ने किया था। जब ये कैंपेन शुरू हुआ expedition of the thousand to South Italy, धीरे धीरे करके लोग इस कैंपेन के साथ जुड़ते गए और आप कह सकते हो कि इस कैंपेन में जो लोगों का नंबर था तीस हजार पहुंच गया। क्या बोला गया इनको? रेड शर्ट बोला गया। आइडियोलॉजी क्या थी कि जितने भी इटालियन स्पीकिंग जनता है इसको हम जोड़ के एक नेशन स्टेट बना देंगे। तो कुछ हिस्सों में स्पेनिश राज कर रहे हैं, कुछ हिस्सों में कुछ और लोग राज कर रहे हैं, ये नहीं चल पाएगा। इटालियन आइडेंटिटी का एक नेशन स्टेट होना चाहिए, ये इनका एम था। 1867 में गैरीबाल्डी ने एक आर्मी ऑफ वॉलंटियर्स को लीड किया रोम में और कहीं ना कहीं पपाल स्टेट्स के साथ लड़ाई की। तो अगर आप बात करो पपाल स्टेट्स की, तो यहां थोड़ा सा आपको नक्शा देखना पड़ेगा। ये देखिए, ये बीच में आपको नजर आ रहा है पपाल स्टेट, ओके। और उसी पपाल स्टेट में कहीं यहां पे उस समय पे हुआ करता था उनका शहर रोम, ठीक है ना। और रोम पे कब्जा करना टारगेट था Giuseppe Garibaldi का और किसका, विक्टर इमैनुअल टू का। तो इसीलिए रोम में कब्जा करने के लिए Giuseppe Garibaldi ने एक आर्मी ऑफ वॉलंटियर्स को लीड किया और पपाल स्टेट्स के साथ वहां पर लड़ाई की। अभी पपाल स्टेट्स में एक फ्रेंच फोर्स ऑलरेडी स्टेशन थी। जब ये फ्रेंच ट्रूप्स और पपाल ट्रूप्स एक तरफ और रेड शर्ट्स जिनको लीड कर रहे थे गैरीबाल्डी एक तरफ, जब इन दोनों की लड़ाई हुई, ऑब्वियस सी बात है यहाँ पे गैरीबाल्डी को पुल बैक करना पड़ गया। गैरीबाल्डी पपाल स्टेट से नहीं जीत पाए, उनकी फ्रेंच गैरिसन और उनकी लोकल आर्मी से ये रेड शर्ट्स नहीं जीत पाए, इनको बैक ट्रैक करना पड़ गया। लेकिन 1870 में प्रशिया के साथ जब फ्रांस का युद्ध हो रहा था तो फ्रांस ने अपने जितने भी ट्रूप्स रोम में स्टेशन थे उनको वहां बाहर निकाल लिया। और फिर फाइनली आप देखो कि पपाल स्टेट्स की जो लोकल आर्मी थी वो कमजोर पड़ गई। जो फ्रेंच गैरिसन प्लेस था पपाल स्टेट्स में वो तो प्रशिया के साथ लड़ने में इन्वॉल्व था, तो उनकी फोर्सेस तो प्रशिया से लड़ने चली गई। तो ऑब्वियसली बात है पपाल स्टेट्स में केवल उनकी लोकल फोर्सेस बची और वो कहीं ना कहीं रेड शर्ट्स के सामने और Giuseppe Garibaldi की फोर्सेस के सामने टिक नहीं पाई। और यहाँ पे पपाल स्टेट्स इटली में यूनाइट हो गया और इटली एक नेशनल स्टेट की तरह यहाँ पे इवॉल्व होता नजर आएगा। यहाँ पे आपको विक्टर इमैनुअल टू नजर आ रहे हैं किंग, और नीचे गैरीबाल्डी नजर आ रहा है। आप देखिए Victor Emmanuel two of Sardinia Piedmont को इटली नाम का जूता, इटली नाम का एक बूट पहना रहे हैं कौन? गैरीबाल्डी। ये इंग्लिश कैरिकेचर है, मतलब कि इटली नाम का जो देश था वो गैरीबाल्डी ने मदद करके विक्टर इमैनुअल टू के पैरों में डाल दिया। फिर यहाँ पे एथनिक नाम के शब्द का प्रयोग हो रहा है, इसका क्या मतलब होता है? तो इसका मतलब है relates to a common racial, tribal और कल्चरल ओरिजिन और background that a community identifies with और क्लेम्स। मतलब आप किसी प्रॉपर रेस से बिलोंग करते हो या ट्राइब से बिलोंग करते हो या किसी कल्चरल, पर्टिकुलर कल्चरल ओरिजिन के हो, ये बेसिकली अगर कोई कम्युनिटी अपने आप को इस किसी भी ऐसी चीज के साथ आइडेंटिफाई करती है तो उसको बोला जाता है एथनिक। फिर बात करते हैं यहाँ पे विजुअलाइजिंग द नेशन। आगे बढ़ने से पहले लाइक का बटन, अगर अब तक आपने इस वीडियो को शेयर नहीं किया है कर दीजिए, इस चैनल को शेयर और सब्सक्राइब नहीं किया है बिल्कुल कर दीजिए। मेरे द्वारा बनाई गई और वीडियोस को देखने के लिए और मुझे हेल्प करने के लिए आप चैनल पर ज्वाइन बटन दबा के मेंबर भी बन सकते हैं। मेरे Harshit Dwivedi चैनल के प्लेलिस्ट सेक्शन में जाइए, वहाँ पे आपको लक्ष्मीकांत की पॉल-, ये पॉलिटी की वीडियोस कंप्लीटेड मिल जाएंगी। स्पेक्ट्रम का मॉडर्न हिस्ट्री का मोस्ट इंपॉर्टेंट पार्ट कंप्लीट हो चुका है, रमेश सिंह की इकोनॉमिक्स चल रही है, सतीश चंद्रा मिडल हिस्ट्री भी चालू है, तो आपको कुछ इंपॉर्टेंट बुक्स मिल जाएंगी। प्लस NCERT 6 से लेकर 12 तक की वीडियोस काफ़ी सारी बन चुकी हैं, काफ़ी सारी बन रही हैं, आप उनको भी रेफर कर सकते हो। इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लीजिए, रेगुलरली आपसे टच में रहने की कोशिश करूंगा। टेलीग्राम को ज्वाइन कर लीजिए। इस पर्टिकुलर लेक्चर की नोटिफिकेशन के लिए मेरे बाकी लेक्चर्स की, जो कि करंट अफेयर्स के लेक्चर्स हैं, डेली एडिटोरियल्स के, उनकी पीडीएफ के लिए। अब आते हैं विजुअलाइजिंग द नेशन। उस समय में, यानी कि लगभग 19वीं शताब्दी में, वो भी शुरुआत में या उसके आधे में, एक नेशन को विजुअलाइज कैसे किया जाता है। अब आप देखो, किसी एक पर्टिकुलर रूलर को रिप्रेजेंट करना बहुत आसान है, उसकी आप एक प्रतिमा बना सकते हो, एक स्टैचू बना सकते हो, लेकिन क्या कभी आप ये सोच सकते हो कि आप किसी देश को एक फेस दे दो? आज की डेट में हमारी देश कंट्री है इंडिया, क्या इंडिया को कोई फेस दिया जा सकता है? ऑब्वियस सी बात है, बहुत मुश्किल है। 18वीं और 19वीं शताब्दी में आर्टिस्टों ने क्या किया, एक ट्रेंड शुरू किया कि नेशन को एक पर्टिकुलर इंडिविजुअल के साथ वो लोग पर्सोनिफाई करने लगे, ठीक है ना। मतलब वो कंट्री को कुछ इस प्रकार से रिप्रेजेंट करने लगे कि वो एक पर्सन है, और ज्यादातर केसेस में नेशंस को एज फीमेल फिगर्स पोर्ट्रे किया गया, ठीक है। अब ऑब्वियस ही बात है कि किसी एक देश को किसी एक इंसान की तरह दिखाना या फिर किसी एक लेडी की तरह दिखाना, एक फीमेल फिगर की दिखाना तरह दिखाना का मतलब ये नहीं है कि वो किसी पर्टिकुलर वुमेन को डिनोट कर रहा है, ये समझिए बात को। नेशन को यहाँ पे पर्सोनिफाई करना यानी कि पर्सन के फॉर्म में रिप्रेजेंट करना does not point out to any particular woman in real life. यहाँ पे नेशन का जो कंसेप्ट है ना, बेसिकली यहाँ पे फीमेल फिगर को एक एलेगरी की तरह यूज किया गया। अभी आप बोलोगे एलेगरी का क्या मतलब है यहाँ पे, तो एलेगरी का मतलब यहाँ पे ये है कि आप मतलब किसी चीज को एक्सप्रेस कर रहे हो, आप फिक्शनल कैरेक्टर्स के थ्रू या किसी भी और प्रकार से किसी एक चीज को एक्सप्रेस कर रहे हो। तो यहाँ पे एक कंट्री को एक लेडी के फिगर के साथ एक्सप्रेस किया जा रहा है। आप यहाँ पे फोटो देखिए, आपको एक लेडी नजर आ रही है यहाँ पे। बेसिकली ये जो लेडी है ना, ये जर्मनी नाम के नेशन को यहाँ पे रिप्रेजेंट कर रही है, जिस लेडी को नाम दिया गया यहाँ पे जर्मेनिया, ठीक है ना। ये जो पेंटिंग है जर्मेनिया की, कॉटन बैनर पे तैयार की गई है, कहने का मतलब ये है कि जर्मन देश को रिप्रेजेंट कर रही है। और जर्मन देश को रिप्रेजेंट करने का मतलब ये नहीं है कि कोई एक ऐसी इंडिविजुअल वुमेन है और उस वुमेन को जर्मनी के साथ आइडेंटिफाई किया जा रहा है, नहीं। जर्मन देश को नेशन स्टेट बनाने के लिए जिन प्रिंसिपल्स को उस समय पे अडॉप्ट किया गया, उन प्रिंसिपल्स को इस लेडी के माध्यम से रिप्रेजेंट किया जा रहा है। अभी समझाता हूं कैसे। आप देखो कि फ्रेंच रेवोल्यूशन के दौरान उस समय पे जो आर्टिस्ट थे उन्होंने भी बहुत प्रकार की एलेगरी, मतलब कि फीमेल एलेगरी, मतलब फीमेल फिगर्स के थ्रू लिबर्टी, जस्टिस और रिपब्लिक के आइडिया को प्रोपोगेट किया गया था फ्रेंच रेवोल्यूशन के दौरान आर्टिस्ट के द्वारा। इसके रिस्पेक्ट में मैंने पहले बात की है, आप मेरी नाइन्थ क्लास की भी जो वर्ल्ड हिस्ट्री की वीडियोस है NCERT की वो भी देख लीजिए और Class 10th की भी सारी देखिए, आपको ओवरऑल आइडिया मिल जाएगा। तो पहले भी लिबर्टी, जस्टिस और रिपब्लिक के आइडियाज को फीमेल फिगर्स के थ्रू पोर्ट्रे किया जा चुका है और ये जो आइडियाज हैं उनको फीमेल फिगर्स के थ्रू या स्पेसिफिक ऑब्जेक्ट्स या सिंबल्स के थ्रू पोर्ट्रे किया जाता है। जैसे लिबर्टी को पोर्ट्रे किया गया रेड कैप के द्वारा या फिर ब्रोकन चेन के द्वारा, जस्टिस को पोर्ट्रे किया गया एक ब्लाइंड फोल्डेड वुमन के द्वारा जो कि एक वेइंग स्केल्स लेके खड़ी। जैसे हमारे यहाँ पे कानून की फोटो होती है ना कि एक लेडी के आंखों पे काले रंग की पट्टी बंधी हुई है और उसने एक तराजू पकड़ रखा है, कुछ उस प्रकार से जस्टिस को डिस्प्ले किया गया था उस समय पे फ्रेंच रेवोल्यूशन के दौरान। और आज की डेट में हमारी जुडिशरी में भी इस प्रकार से आप कह सकते हो रिप्रेजेंट किया जाता है। यहाँ पे आप देख सकते हो सोलहवीं शताब्दी की एक पोस्टिंग, सॉरी उन्नीसवीं शताब्दी की एक पोस्टेज स्टैंप है 1950 की, जहां पे मरियाना को रिप्रेजेंट किया जा रहा है। ये जो लेडी है Mariana, she is the representative of Republic of France. तो इस प्रकार से हर कंट्री की उस समय पे अपनी फीमेल एलेगरीज बनाई जाने लगी।
ये जो फीमेल एलेगरीज थी इनको 19वीं शताब्दी में बनाया गया नेशन को रिप्रेजेंट करने के लिए। तो फ्रांस को रिप्रेजेंट किया गया मरियाना के साथ। मरियाना एक पॉपुलर क्रिश्चियन नेम है, ठीक है ना। ये अंडरलाइन करता है idea of a people's nation. Mariana की फोटो आपको यहाँ पे पोस्टेज स्टैंप में नजर आ रही है। और प्रिसाइसली देखना चाहो तो ये एक मरियाना की स्टैचू है फ्रांस के एक शहर में। तो ये आप कह सकते हो कि फ्रांस का जो फीमेल फिगर का रिप्रेजेंटेशन था वो कुछ इस प्रकार का था। आप बाकी कंट्रीज का रिप्रेजेंटेशन गूगल सर्च में सर्च मार के आप देख सकते हो, ठीक है। फिर हमने यहाँ पे देखा कि ये जो मरियाना नाम का जो क्रिश्चियन नेम था, जो फ्रांस के साथ जो फीमेल फिगर एसोसिएट किया गया, उसकी कैरेक्टरिस्टिक्स कहाँ कहाँ से उठाए गए थे? लिबर्टी से, रिपब्लिक से। तो उसके पास रेड कैप थी, ट्राई कलर था, कॉकेट था। अगर आप देखोगे कि मरियाना के जो फिगर्स थे ना, वो फ्रांस भर में पब्लिक स्क्वायर्स में लगाए गए ताकि लोगों को नेशनल यूनिटी के बारे में याद दिलाया जा सके और जितने भी फ्रेंच बोलने वाले लोग हैं वो अपने आप को फ्रेंच आइडेंटिटी के साथ आइडेंटिफाई करें, इसके लिए भी मरियाना की इमेजेस बनाई गई। तो फ्रांस के नेशन स्टेट के बनने में ये जो मरियाना नाम का फिगर था, फीमेल फिगर, इसने एक मेजर रोल प्ले किया है ताकि लोगों को उनकी यूनिटी के बारे में याद दिलाया जा सके और उनको ये याद दिलाया जा सके कि आप एक फ्रांस नाम के देश को बिलोंग करते हो। मरियाना की इमेजेस को बहुत सारे कॉइन्स और स्टैम्प्स पे भी लगाया गया। सिमिलरली जर्मनी के लिए जो एलेगरी बनी वो थी जर्मेनिया, जो कि आपको राइट साइड पे यहाँ पे नजर आ रही है। यहाँ पे आपको देख सकते हैं कि जर्मेनिया ने ओक लीव्स पहन रखी हैं सर पे, और जर्मन ओक का मतलब होता है हीरोइज्म। तो ये ओक लीव्स इस लेडी के फिगर पे क्या दिखाया रखा है? जर्मन हीरोइज्म। एलेगरी, ठीक है ना, एलेगरी जैसा कि मैंने आपको पहले बता दिया, जब किसी एब्स्ट्रैक्ट आइडिया को, ये एब्स्ट्रैक्ट आइडिया एक देश हो सकता है या फिर ग्रीड, एनवी, फ्रीडम, लिबर्टी, इसको किसी पर्सन या थिंग के थ्रू आप एक्सप्रेस कर सकते हो, इसको आप बोलते हो एलेगरी। सिंबॉलिक भी हो सकती है, लिटरल भी हो सकती है, ठीक है। सिंबॉलिक लिटरल में क्या फर्क है कि आप सिंबल के थ्रू किसी आइडिया को रिप्रेजेंट कर रहे हो, लिटरेरी मतलब लिटरली आपको उसी प्रकार में उस आइडिया को दिखा रहे हो। बेसिकली यहाँ पे सिंबॉलिक तरीके से चीजों को दिखाया जा रहा है, मतलब इस लेडी को उस कंट्री का एक सिंबल की तरह दिखाया जा रहा है। तो अलग अलग चीजों के हम यहाँ पे मतलब समझने की कोशिश करते हैं। ब्रोकन चेन्स का मतलब है कि आपको आजादी मिल गई। ब्रेस्ट प्लेट विद ईगल का मतलब है जर्मन अंपायर की स्ट्रेंथ। तो ब्रोकन चेन की आपको यहाँ पे नजर आ रही है, बिल्कुल यहाँ पे आपको ब्रोकन चेन नजर आ रही है। फिर breast plate with eagle plate नजर आ रही है, जो ब्रेस्ट प्लेट विद ईगल है इसका क्या मतलब है? जर्मन एम्पायर की स्ट्रेंथ। तो ये जर्मन एम्पायर की स्ट्रेंथ दिखा रहा है। ब्रोकन चेन आजादी का साइन है। Crown of oak leaves heroism को दिखा रहा है, जो कि जर्मेनिया ने ऊपर पहन रखा था। यहाँ पे आपको नजर आ रहा है ये क्राउन ऑफ ओक लीव्स। फिर स्वाड दिखा रहा है रेडीनेस टू फाइट, तो स्वाड दिखा रहा है कि जो जर्मेनिया है वो लड़ने के लिए तैयार है, मतलब जर्मन पीपल अपनी आइडेंटिटी के लिए हमेशा लड़ने के लिए तैयार है। फिर olive branch around the sword, sword के पास ये जो ऑलिव ब्रांच है ये दिखा रहा है कि ठीक है भाई हम लड़ने के लिए तो तैयार हैं, बट हम at the same time peace के लिए भी तैयार हैं। फिर ब्लैक रेड और गोल्ड का ट्राई कलर का फ्लैग, ये है भाई flag of liberal nationalist in 1848।
इसको बैन कर दिया गया था Duke of the German states के द्वारा, पर फिर भी जो लोग अपने आप को जर्मन आइडेंटिटी के साथ रिलेट कर रहे थे वो इस फ्लैग के थ्रू अपने आप को रिप्रेजेंट करते थे। और रेज ऑफ राइजिंग सन, ये पीछे जो सूरज की किरणें दिखा रही हैं, ये दिखा रही हैं कि भाई एक नए एरा का जन्म यहाँ पे हो रहा है। यहाँ पे फॉलन जर्मेनिया, जब नेशन स्टेट्स के कंसेप्ट को करप्ट करके बहुत सारे लीडर्स ने डेमोक्रेसी को दबा दिया, तो ये दिखाया गया कि भाई जर्मेनिया का जो नेशन स्टेट का कंसेप्ट था, जो कि डेमोक्रेसी और इक्वल रिप्रेजेंटेशन के आधार पर आगे बढ़ा था, वो कहीं ना कहीं नीचे गिर गया। यहाँ पे आपको जर्मेनिया यानी जर्मनी के लोग गार्ड करते नजर आ रहे हैं राइन नाम की नदी को। 1860 में लॉरेंस क्लासन ने इस, आप कह सकते हो, पेंटिंग को बनाया था। काफी आप कह सकते हो कि जर्मन आइडेंटिटी के रिस्पेक्ट में बात करो तो ये काफी बड़ी चीज है। फिर आगे बात करते हैं नेशनलिज्म की और इंपीरियलिज्म की। बात यह है कि नाइनटीन्थ सेंचुरी के लास्ट क्वार्टर में आते आते, लास्ट क्वार्टर हो जाएगा नाइनटीन सेंचुरी का 1875 से लेके 1900 तक। तो ये जो लास्ट क्वार्टर था 19वीं शताब्दी का, इसमें जो नेशनलिज्म उधर के आ रहा था, उस नेशनलिज्म में idealistic liberal democratic sentiment of the first half of the century नहीं था। मतलब कि जिस बेसिस पे, जिस डेमोक्रेसी को लाने के लिए, जिस लिबरलिज्म को लाने के लिए नेशनलिज्म के सिद्धांत को यूरोप में बढ़ाया गया, बेसिकली वो डेमोक्रेसी, वो लिबरलिज्म, वो फ्री थॉट एग्जिस्ट नहीं करती थी अगर आप 1875 से 1900 टाइम पीरियड की बात करो। क्योंकि इस समय पे जो कंट्रीज उठ के आ रही थी वहां पे लोगों की डेमोक्रेसी पे, लोगों के राइट्स पे ध्यान नहीं था। वहां पे नेशनलिज्म का मतलब था एक narrow creed with limited ends, यानी यहाँ पे कुछ ऐसे नेशनलिस्ट ग्रुप्स उठ के आए जो कि अपने आप को पूरे देश का रिप्रेजेंटेटिव मान रहे थे, बट वो एक्चुअली में देश का रिप्रेजेंटेटिव थे नहीं, और वो बाकी ग्रुप्स के साथ लड़ने को ऑलमोस्ट तैयार थे। इसका जो बेस्ट एग्जाम्पल वो है बाल्कनाइज, बाल्कन्स, बाल्कन वाली थ्योरी अभी आपको बताता हूँ। उस समय पे आप देखोगे कि जो नेशन स्टेट्स अपनी अपनी आइडेंटिटी के साथ उठ रहे थे ऊपर, ये सही बात थी कि वो अपने आइडेंटिटी के साथ अपने आप को रिलेट कर रहे थे, अपनी भाषा के साथ रिलेट कर रहे थे, और जिस चीज के साथ भी रिलेट कर रहे थे सब कुछ सही था। एक प्रॉब्लम थी बस, प्रॉब्लम ये थी कि वो दूसरों के प्रति इंटॉलरेंट थे, वो दूसरे उनको फूटी आंख नहीं सुहा रहे थे, दूसरों को वो देख ही नहीं पा रहे थे। They were increasingly intolerant of each other, और वो हमेशा लड़ाई के लिए तैयार थे। और कहीं ना कहीं ये जो नए नेशन स्टेट्स उठ रहे थे, जो कि दूसरे नेशन स्टेट्स की आइडेंटिटी के साथ अपने आप को नहीं बना, मतलब टॉलरेंस लेवल बहुत कम था, और इस कम टॉलरेंस लेवल का फायदा उठाया बहुत सारी यूरोपियन पावर्स ने। जो बड़ी-बड़ी यूरोपियन कॉलोनियलिस्ट पावर्स थी वो इन लोगों को आपस में लड़ा के इनके ऊपर राज स्थापित करने की हमेशा कोशिश करती रहती थी। इसका जो बेस्ट एग्जाम्पल है वो है 1871 में ये जो बाल्कन नाम का इलाका है इसका।
अगर आपको ये नहीं पता है कि भाई बाल्कन वाले इलाके में कौन-कौन सी कंट्रीज आती हैं तो आप इस पर्टिकुलर यूरोप के मैप को देख सकते हो। ईस्टर्न यूरोप की यहाँ पे आपको कंट्रीज नजर आ रही हैं, ठीक है। यहाँ पे आपको ऊपर की तरफ Slovenia, Croatia, Yugoslavia, Bosnia Herzegovina, Serbia, Romania, Bulgaria, Macedonia, Kosovo, Albania, Greece. थोड़ा इधर वाइट में आ जाएंगे तो टर्की शुरू हो जाएगा, but Turkey is not a part of Balkan इलाका। बाल्कन इलाके के ईस्ट में आपको ब्लैक सी नजर आ रहा है। आप मुझे बताइए ये वाला सी कौन सा सी है जो इधर आपको नजर आ रहा है, जहां मेरा कर्सर घूम रहा है। अब इस बाल्कन इलाके की बात की जाए, ये जो बाल्कन वाला इलाका था ये पहले किसके कंट्रोल के अंदर था? ओटोमन अंपायर के कंट्रोल के अंदर। ऑब्वियस सी बात है, ओटोमन अंपायर का कंट्रोल धीरे धीरे कम होता जाएगा। और इस बाल्कन इलाके में ज्योग्राफिकली और एथनिक वेरिएशन बहुत था। जो कंट्रीज हैं आज की डेट में, Romania, Bulgaria, Albania, Greece, Macedonia, Croatia, Bosnia Herzegovina, Slovenia, Serbia, Montenegro, जो कि मैंने अभी आपको दिखाया मैप में, ये सब स्लाव जाति के लोग हैं। तो अगर जाति एक है तो आप कह सकते हो कि भाई एक कंट्री होनी चाहिए। नहीं भाई, एक कंट्री नहीं है, ये सब अलग-अलग कंट्रीज हैं। ये ज़्यादातर इलाका पहले कंबाइंडली ऑटोमन एम्पायर के अंदर था, लेकिन जब रोमांटिक नेशनलिज्म की भावना फ्रेंच वगैरह में बहने लगी तो वो बाल्कन्स तक तो पहुंचेगी पहुंचेगी, क्योंकि ईस्टर्न यूरोप है। अब बात यह है कि ओटोमन एम्पायर यहाँ पे काफी कमजोर पड़ चुका था, ठीक है। Ottoman Empire was weak. Ottoman Empire अपने आप को स्ट्रेंथन करने की कोशिश कर रहा था through modernisation, internal reforms, but कहीं ना कहीं ओटोमन एम्पायर के जो रूलर्स थे वो मुस्लिम्स थे, और इन इलाकों में रहने वाले लोग हैं, जो आपके बाल्कन इलाके में रहने वाले लोग हैं, वो स्लाव जाति के लोग हैं, क्रिश्चियंस हैं, तो ऑब्वियस सी बात है वो ओटोमन एम्पायर के सेंट्रलाइज्ड मुस्लिम रील से अपने आप को एसोसिएट उतना नहीं कर पाएंगे। अब ये जो बाल्कन इलाके की जो कंट्रीज हैं उनकी अपनी खुद की नेशनैलिटीज और नेशनलिज्म बढ़ने लगा, कोई प्रॉब्लम नहीं है। धीरे धीरे इनका नेशनलिज्म बढ़ने लगा और धीरे धीरे ये अपने इंडिपेंडेंस की बात करने लगे। लेकिन प्रॉब्लम ये थी कि इंडिपेंडेंस की बात आप ओटोमन एम्पायर से करो तो, तो ठीक है, इंडिपेंडेंस के साथ साथ इनके बगल में जो इलाके थे ना उनके साथ भी ये लोग लड़ाई करने लगे। आप देखो, the Balkan people based their claims for independence और political rights on nationality and used history to prove that they had once been independent but had subsequently been subjugated by foreign powers. मतलब ये बाल्कन लोग कह रहे थे कि हम पहले इंडिपेंडेंट थे, हमें इंडिपेंडेंस दो, हमें पॉलिटिकल राइट्स दो, हमारी एक अलग नेशनैलिटी है, हमारे हिस्ट्री में ऐसा ऐसा हुआ था, हमें फॉरेन पावर्स ने दबा दिया, हमारे हमेशा से फ्री थे। यहाँ तक तो बात ठीक है। प्रॉब्लम दोस्तों यहाँ पे ये है कि ये बाल्कन की जो रेबिलियस नेशनैलिटीज थी ये ओटोमन एम्पायर के साथ अगेंस्ट स्ट्रगल कर रही थी फ्रीडम के लिए, वहां तक तो ठीक था, लेकिन ये आपस में भी लड़ने लगी।
तो आसपास के इलाके आपस में एक दूसरे के साथ लड़ने लगे। ये जो स्लाविक नेशनैलिटीज थी ना, ये अपनी आइडेंटिटी को लेके, अपनी इंडिपेंडेंस को लेके ओटोमन एम्पायर से तो लड़े ही लड़े, आपस में भी लड़ने लगे, एक दूसरे से जेलस हो गए और एक दूसरे की टेरिटरी में और घुस के और इलाका कब्जाने की कोशिश करने लगे। और जब छोटे-छोटे राज्य आपस में एक दूसरे के साथ लड़ने लगेंगे तो सर्बिया बोस्निया के साथ लड़ने लगेगा, आसपास की कंट्रीज एक दूसरे के साथ लड़ने लगेंगी। इतनी ज़्यादा ईर्ष्या, इतनी ज़्यादा जलन, इतनी ज़्यादा दूसरे के इलाके में घुस के कब्जा करने की कोशिश, उसके चलते जो बड़ी पावर थी ना इंग्लैंड फ्रांस जैसी, उनको लगा कि चलो हम भी यहाँ पे कूदते हैं, ये तो आपस में लड़ ही रहे हैं, किसी को हम सपोर्ट करेंगे, किसी को ये सपोर्ट करेगा, बिग पावर राइवलरी बनेगी और इन इलाकों पे हमारा कंट्रोल बैठेगा। कॉलोनिस्ट पावर तो इसी तरीके से सोचेगी। तो ये सब चीज़ें यहाँ पे हो रही हैं। तो पहले तो ये लोग आपस में लड़ रहे थे, मैटर्स कब कॉम्प्लिकेट हो गए, जब बिग पावर राइवलरी होने लगी। फ्रांस और इंग्लैंड जैसी कंट्रीज यहाँ पे आके किसी, कोई किसी एक को सपोर्ट दे रहा है, कोई किसी दूसरे को सपोर्ट दे रहा है। अब यहाँ इंटेंस राइवलरी शुरू हो गई इन यूरोपियन पावर्स में, ट्रेड्स को लेके, कॉलोनीज को लेके, नेवल और मिलिट्री वाइट को लेके। और इस हद तक यहाँ पे लड़ाइयाँ होने लगी और जो बड़ी पावर्स थी जर्मनी, इंग्लैंड, रशिया और ऑस्ट्रियो हंगरी जैसी, वो भी इन बाल्कन कंट्रीज के ऊपर एक डायरेक्टली या इनडायरेक्टली अपने इन्फ्लुएंस को एक्सटेंड करने की बात करने लगी। इस इलाके में बहुत वॉर हुए और फाइनली इस इलाके के इंटरनल इश्यूज के चलते ही फर्स्ट वर्ल्ड वॉर शुरू होगा। फर्स्ट वर्ल्ड वॉर का जो मेन रीजन है ना, वो कहीं ना कहीं बाल्कन पेनिनसुला से निकल के आता है। स्लाव जाति के जो देश थे छोटे-छोटे, इनके बीच में इंटरनल राइवलरी इतनी थी, ये इतना एक दूसरे को नहीं देख पाते थे। वो कहते हैं ना, फूटी आंख नहीं सुहाना, कुछ इस प्रकार का हिसाब था। इस हद तक अंदर ग्रजेस भरे थे कि फाइनली इनके ग्रजेस फर्स्ट वर्ल्ड वॉर तक हमको लेके जाएंगे। यहाँ पे एक मैप दिखाया जा रहा है ब्रिटिश एम्पायर को, ऊपर आपको एंजल्स दिखाई जा रही हैं जो कि फ्रीडम का झंडा लिए खड़ी हैं, फ्रीडम, फ्रेटर्निटी, फेडरेशन का झंडा लिए एंजल्स खड़ी हुई हैं। नीचे आपको ब्रिटानिया नजर आ रहा है, वर्ल्ड के ऊपर ये ब्रिटानिया बैठी हुई है। ये जो ब्रिटानिया है ये ब्रिटिश नेशन का सिंबल है और ये क्या दिखा रहा है कि पूरी दुनिया में इस ब्रिटानिया का कब्जा है। कॉलोनीज में आपको दिखाया जा रहा है कि tiger, elephants, forest, primitive people, दुनिया भर में जो ब्रिटेन ने अपना कब्जा कर रखा था उसको इस इंपीरियल फेडरेशन वाली ब्रिटिश एम्पायर इन 1886 की इमेज से यहाँ पे दर्शाने की कोशिश की जा रही है। तो ये जो नेशनलिज्म की भावना थी, इंपीरियलिज्म की भावना थी, इसने डिजास्टर फैला दिया यूरोप में 1914 में। लड़ाइयाँ हो गई, फर्स्ट वर्ल्ड वॉर छिड़ गया। ओके, अब यहाँ पे एक और ट्रेंड देखने को मिला। इंपीरियलिस्ट कंट्रीज ने, इंग्लैंड जैसी कंट्रीज ने दुनिया भर में जिन जिन कॉलोनीज के ऊपर अपना कब्जा कर रखा था, वो कॉलोनीज के अंदर भी नेशनलिज्म आया और वो कॉलोनीज इंपीरियल डोमिनेशन को अपोज करने लगी और दुनिया भर में एंटी इंपीरियल मूवमेंट्स चलने लगे। एक ऐसा ही मूवमेंट आपको इंडिया में भी देखने को मिलता है। 1915 में गांधी जी की एंट्री होगी और हमारे एंटी कॉलोनियलिस्ट स्ट्रगल को एक प्रॉपर दिशा, एक प्रॉपर डायरेक्शन दिखाएंगे गांधी जी। ठीक है ना भाई।
तो बाल्कन इलाकों में जो हुआ वो भाई बहुत एक्सट्रीम फॉर्म ऑफ नेशनलिज्म था। उसने पूरे के पूरे बाल्कन इलाके को तो तोड़ा ही तोड़ा, पूरे के पूरे यूरोप को डीस्टेबलाइज कर दिया। एट द सेम टाइम दुनिया भर की कॉलोनीज में जो एंटी कॉलोनियलिस्ट स्ट्रगल चले, जरूरी नहीं है कि वो बाल्कन इलाके जैसे ईर्ष्या वाले रहे हों। ओके, कहीं ना कहीं पे जो inter you know anti imperialist struggle चले हैं उसमें नेशनल यूनिटी की बात की गई है, इंपीरियलिज्म से लड़ने की बात की गई है। जरूरी नहीं है कि जो यूरोपियन आइडियाज ऑफ नेशनलिज्म थे जो कि लॉन्ग टर्म में बहुत कैटास्ट्रॉफिक थे, ये बाकी देशों में फॉलो किए गए। इंडिया में जो नेशनलिज्म था वो यूरोपियन नेशनलिज्म से बहुत अलग था। अलग अलग देशों का नेशनलिज्म अलग अलग तरीके से सामने आया। जापान में अलग था, चाइना में अलग था, इंडिया में अलग था, म्यांमार में अलग था। लेकिन अब नेशन स्टेट्स बनाने की जो भावना थी वो बहुत नेचुरल और यूनिवर्सल थी। दुनिया भर के देश अपने आप को नेशन स्टेट बनाना चाहते थे और फाइनली वो नेशन स्टेट के बाद क्या बनेंगे, कंट्रीज। तो ये था चैप्टर नंबर वन, खत्म हो गया। जल्दी चैप्टर नंबर टू में आपसे मुलाकात होगी। Thank you for watching, have a great day.